हेलो फ्रेंड्स, Second Grade 2022 का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जी हाँ, सब्जेक्ट वाइज पोस्ट का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। एग्जाम फॉर्म भी आपके 11 अप्रैल से स्टार्ट है। पूरी डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही Second Grade की एग्ज़ाम कब होगी, एग्ज़ाम फॉर्म फीस क्या रहेगी, लास्ट डेट क्या है, सभी डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो स्टार्टिंग से लेके अंत तक वीडियो पूरा देखें। साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि इस चैनल पे हम Second Grade से संबंधित स्टडी मटेरियल, करंट जीके से लेटेस्ट और साइकोलॉजी, शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित और आपका जो फर्स्ट पेपर को आपको कैसे तैयारी करनी है और उससे संबंधित एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन हम इस चैनल पे लेके आएंगे। तो आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं अंग्रेजी सब्जेक्ट के जो कुल पोस्ट कितनी आई है। ये नोटिफिकेशन आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके भी देख सकते हो और हमारे टेलीग्राम चैनल से भी आप जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। हमारे सोशल अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पर भी आप जाके ये नोटिफिकेशन आप प्राप्त कर सकते हो। ये आरपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी भी ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है, आप यहाँ डेट भी देख सकते हो, 5 अप्रैल को अभी अभी नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसमें अंग्रेजी सब्जेक्ट के जो पद आए हैं वो कितने पद आए हैं, सोलह सौ अड़सठ पद अंग्रेजी सब्जेक्ट के आए हैं। आप कैटेगरी वाइज पद देख देख सकते हो, स्क्रीन पे हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। उसके बाद में हिंदी सब्जेक्ट के जो कुल पद आए हैं वो बारह सौ अट्ठानवे पद हिंदी सब्जेक्ट के आए हैं, जिनका आपका स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पर देख सकते हो। बारह सौ अट्ठानवे जो पद आए हैं वो हिंदी सब्जेक्ट के आए हैं। गणित के भी इस बार काफ़ी अच्छी पोस्ट आई है। मैथ्स के जो कुल पोस्ट आई है वो आई है सोलह सौ तेरह पोस्ट आई है, काफ़ी अच्छी पोस्ट मैथ्स सब्जेक्ट की आई है। आप सब्जेक्ट वाइज कैटेगरी वाइज इसके अंदर पोस्ट देख सकते हो, टीएसपी और नॉन टीएसपी की अलग अलग पोस्ट देख सकते हो। संस्कृत सब्जेक्ट की जो पोस्ट है वो अठारह सौ पोस्ट संस्कृत सब्जेक्ट की आई है इसके अंदर। हम पूरी डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। उसके बाद में विज्ञान की जो पोस्ट आई है, साइंस की जो पोस्ट आई है इसके अंदर वो आई है पंद्रह सौ पैंसठ पोस्ट। साइंस की भी इस बार अच्छी पोस्ट है आपके सामने। इसी के अलावा एसएसटी की समाज विज्ञान की जो पोस्ट आई है वो आई है सोलह सौ चालीस पोस्ट एसएसटी की इसके अंदर पोस्ट आई है। उसके बाद में अपन आगे बात करें पंजाबी की, तो पंजाबी की सत्तर पोस्ट आई है और उर्दू की एक सौ छः पोस्ट इसके अंदर आई है। अब इसके एग्ज़ाम फॉर्म कब से स्टार्ट है वो सारी हम इसके अंदर बताएंगे। जी हाँ, मैट्रिक पे लेवल कितना है, यानी कि आपको कितना, जब आप जॉब लग जाओगे तो कितना पेमेंट मिलेगा, तो ये मैट्रिक पे लेवल इसका ग्यारह है, यानी कि आपको प्रोबेशन काल के अंदर इसके अंदर जो पेमेंट मिलेगा वो मिलेगा साढ़े छब्बीस हज़ार, यानी कि छब्बीस हज़ार पाँच सौ रुपये तो आपके जो स्टार्टिंग की जो सैलरी है प्रोबेशन में दो साल तो आपको ये मिलेंगे पे लेवल ग्यारह के अंदर, यानी बयालीस सौ ग्रेड पे आता है और लेवल ग्यारह आता है, जिसमें छब्बीस हज़ार पाँच सौ प्रोबेशन में मिलता है। उसके बाद में जो आपकी टोटल जो सैलरी आपकी मिलेगी दो साल बाद में, वो लगभग पचपन हज़ार प्लस आपको सैलरी मिलेगी। उसके बाद में न्यूनतम आयु अठारह से चालीस वर्ष रखी गई है लगभग इसमें। और इसके बाद में इसका जो आप इसमें जो केवल नोटिफिकेशन वाली सारी डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। चयन प्रक्रिया क्या है, केवल आपका इसमें पेपर होगा और उसी पेपर आधार पे परीक्षा की तिथि के बारे में इसने देखो यहाँ स्पष्ट नहीं किया है। परीक्षा की तिथि के लिए बोला है कि परीक्षा स्थान और तिथि के समय में यथासंभव सूचित कर दिया जाएगा। यह हम आपको वीडियो में बताएंगे कि यथासंभव का क्या मतलब है और कब एग्जाम होनी है। उसके बाद में आवेदन की तिथि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, वह है आवेदन की तिथि। आवेदन की तिथि आप यहाँ पर देख सकते हो। आवेदन की अवधि ग्यारह अप्रैल से यानी ग्यारह तारीख से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, दस से मई तक फॉर्म चलेंगे, यानी कि आवेदन के लिए पूरा पूरा एक माह आपको दिया गया है। तो आवेदन की प्रक्रिया ग्यारह अप्रैल से आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हो इसका। उसके बाद में आवेदन के लिए क्या क्या चीज़ें आवश्यकता है वो आप इसमें वही जो नॉर्मल अपन हर बार फॉर्म भरते हैं जिसमें आवश्यकता होती है वही इसमें आवश्यकता होगी। पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दो पेपर होंगे। पेपर फर्स्ट आपके सौ क्वेश्चन होगा जिसके दो सौ मार्क्स को होगा आपका, ठीक है। और ये डिटेल आप बेसिक सभी जानते हो। और ये पेपर फर्स्ट रहेगा जिसके अंदर क्या क्या आएगा, किस टाइप से क्वेश्चंस आएंगे वो इसमें बता रखा है, तो वो हम आपको पूरी डिटेल्स इसमें देख सकते हो। इसके अलावा पेपर सेकंड रहेगा जो डेढ़ सौ क्वेश्चन का रहेगा, तीन सौ नंबर का रहेगा। तो कुल मिला के इसके अंदर जो पेपर आपका रहेगा वो तीन सौ अंक का हो गया, पहला वाला पेपर दो सौ यानी पाँच सौ अंक का पेपर रहेगा, ढाई सौ क्वेश्चन आएंगे दोनों के मिला के, ठीक है। और इसके अंदर Minimum क्वालिफिकेशंस के लिए आप देख सको एग्जामिनेशन रॉन्ग आंसर के, the minimum qualification for each paper shall be forty percent, provide that the percentage fix above shall be relaxation by fifth five percent contain belonging the schedule of, यानी कि ये बहुत बड़ा यहाँ पर ये जो बात है नोटिफिकेशन के अंदर ये यहाँ बाकायदा स्पष्ट है कि अगर आपके चालीस परसेंट से कम अगर आपके परसेंटेज बन रहे हैं तो आप क्वालिफाइड नहीं हो, यानी कि पेपर क्वालिफाइड करने के लिए Minimum चालीस परसेंट आना कंपलसरी है। जी हाँ, ईच पेपर में फोर्टी परसेंट आना कंपलसरी है, अदरवाइज आप डिसक्वालीफाइड हो जाओगे। यानी कि प्रत्येक पेपर में फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर में चालीस चालीस परसेंट आना चाहिए। तो ये पढ़ने वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है पेपर के अंदर, क्योंकि ये सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट रहता है कि कई बार आप देखते हो कि कई बार काफ़ी लो लेवल के अंदर कट ऑफ चली जाती है, जिसका फ़ायदा कई कैटेगरीज में अभ्यर्थियों को नहीं देखने को मिलता। तो ये एक बहुत ही अच्छा एडवांटेज है।
परीक्षा शुल्क की बात करें तो इसमें सामान्य और नॉन क्रीमिलियर के अंदर जो जाति आती है उनके साढ़े तीन सौ है और क्रीमिलियर और अति पिछड़ा वर्ग और ई डब्ल्यू एस के ढाई सौ रुपये हैं। फॉर्म फीस यहाँ पर आप फॉर्म फीस देख सकते हो, बाकी आप फॉर्म फीस इसमें कंप्लीटली आप डिटेल्स में देख सकते हो। इसके अंदर फॉर्म फीस का ये शेड्यूल है, तो ये फॉर्म फीस का शेड्यूल हो गया। <clears throat> उसके बाद में इसके अंदर अन्य जो सूचनाएं हैं, ये पूरा विस्तृत नोटिफिकेशन आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आपको कुछ भी पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके इसमें पूछ सकते हो। अब बात करते हैं कि एग्ज़ाम कब हो सकती है, इसकी एग्ज़ाम कब होगी, वो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो एग्ज़ाम आपका जो फॉर्म डेट है उसी को आधार बना के मैं आपको इसमें जो लगभग एग्ज़ाम कब हो सकती है वो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि एग्ज़ाम कब होगी। तो देखिए, आवेदन की जो अंतिम तिथि है वहाँ से हम देखते हैं। आवेदन की अंतिम तिथि 10 मई है, तो उसके बाद में हो सकता है कि आपको 10 दिन और आवेदन के लिए दे दिए जाएं। तो इस प्रकार से अगर आप माने तो ये जो फॉर्म है 10 मई के बाद में अगर 10 दिन और आपको आवेदन के लिए देते हैं तो 20 मई तक आवेदन की अंतिम तिथि रहने वाली है। यानी 10 मई अभी आवेदन की अंतिम तिथि है, लेकिन 10 दिन और पर्याप्त समय दे सकता है। उसके बाद में आपको यूँ मान के चले लगभग 3 माह का समय तो Minimum आपको मिलेगा, <clears throat> 3 मंथ का समय मिलेगा। तो 3 मंथ के अंदर क्या क्या आ जाएगा, आपका जून आ जाएगा, ठीक है, और आपकी जुलाई आ जाएगी पूरी, ठीक है, जुलाई के बाद में आपका अगस्त आ जाएगा, ठीक है, अगस्त आ जाएगा। तो इसका मतलब आपकी एग्ज़ाम है वो अक्टूबर यानी कि 15-20 अक्टूबर के आसपास एग्ज़ाम होने की संभावित तारीख मानकर ही आप तैयारी करें। जी हाँ, ये एक जो तारीख है अक्टूबर वाली, ये संभावित तारीख है। आप 20 अक्टूबर को संभावित तारीख मानकर एग्ज़ाम की तैयारी करें, या फिर मैक्सिमम जो जाएगी वो जा सकती है नवंबर फर्स्ट वीक के अंदर, नवंबर के अंदर फर्स्ट वीक के अंदर एग्ज़ाम हो सकती है। यानी 20 अक्टूबर से लेकर नवंबर फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम शेड्यूल होना संभावित है और उसी को आधार बना के आप तैयारी करें। यानी कि नवंबर माह के अंदर हर हाल में एग्ज़ाम होने की संभावना है। इसी के आधार को बनाकर तैयारी कीजिए। ऑल द बेस्ट आप सभी को। कुछ भी पूछना हो तो कमेंट्स करके पूछें। साथ ही चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।